कॉलेजेस पीछे हट जाते हैं Placement देने से, बोलते हैं हमने डिग्री के लिए पढ़ाना था, हमने पढ़ा लिया। मैं पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊँ तो आईआईटी भुवनेश्वर भी गया हूँ, किट कैंपस भी गया हूँ। ये कॉलेज सुन के मुझे थोड़ा सा एक वर्ड याद आता है, रैगिंग। ये अच्छा कॉलेज था, हुआ करता था। हेलो दोस्तों, मैं Akash Dash स्वागत करता हूं आप सभी को और एक कमाल के फ्रेश वीडियो में। आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं ऑल ओवर ओडिशा के top engineering colleges, not only limited to Bhubaneswar. बस भुवनेश्वर के बारे में हम लोग बात नहीं करेंगे, हम लोग पूरे ओडिशा में जितने भी इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं उनमें से top engineering colleges को कंसिडर कर रहे होंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा किस बेसिस में ये रैंकिंग दिया गया है। तो ये जो ऑर्डर है, आप वन से लेकर नाइन तक ऑर्डर फॉलो कर सकते हो। उसके बाद के जो ऑर्डर है वो डिपेंड करता है काफ़ी सारे फैक्टर्स में। अभी जो डिटेल में रैंकिंग दिया गया है, जो भी आपको वन से लेकर जितने भी कॉलेजेस में अभी फ़िलहाल बताने जा रहा हूँ, ये सारे कॉलेजेस का रैंकिंग डिसाइड हुआ है। आ, सबसे पहला जो फैक्टर है that is NIRF ranking. ये जो ऑर्डर देखने को मिलेगा ये NIRF Ranking के जरिए से मिलेगा। NIRF Ranking क्या होता है इसके रिलेटेड डिटेल वीडियो मैं बनाने वाला हूँ बहुत जल्द, बट अगर आपको मैं शॉर्ट में बताऊँ, ये होता है ऑल ओवर इंडिया के जितने भी कॉलेजेस हैं, चाहे वो इंजीनियरिंग हो, मेडिकल हो, लॉ हो, सारे कॉलेजेस को रैंकिंग दिया जाता है। तो इंजीनियरिंग सेक्टर में जो रैंकिंग दिया जा रहा है उसके रिलेटेड में ये हमारा कंसिडर हो रहा है। उसके अलावा अगर नेक्स्ट पॉइंट की बात करूँ, वो रहेगा स्टूडेंट फीडबैक, जो वहाँ पे पढ़ाई करते हैं या फिर जो वहाँ पे उनके दोस्त रहते हैं जो एक्सपीरियंस करते हैं, उस बेसिस में वो लोग कैसे रैंकिंग देते हैं वो डिसाइड होता है। So this is the second factor. सबसे पहले शुरू करते हैं first college, that is NIT Rourkela. ये काफ़ी अच्छा कॉलेज है, बट यहाँ पे एडमिशन लेने के लिए आपको जेईई मेंस का काउंसलिंग अपीयर करना पड़ेगा, जो कि होता है जोसा काउंसलिंग। तो अगर उसमें अपीयर करते हैं, रिक्वायरमेंट की मैं बात करूं, जेईई मेन एग्जाम देना पड़ेगा, उसको क्वालिफाई करना पड़ेगा, काफ़ी अच्छा मार्क्स रहेगा, रैंक कट ऑफ रहेगा, तब जाके आप इस कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। कोई यहाँ पे डायरेक्ट एडमिशन नहीं होता कि हाँ आपने बोर्ड में अच्छा मार्क्स ले आया तो डायरेक्ट एडमिशन हो जाएगा, आपको जेईई मेन के जरिए से ही जाना पड़ेगा। अगर मैं इसके NIRF Ranking की बात करूं, सो NIRF Ranking is 15, यानी कि ऑल ओवर इंडिया में टॉप 15 कॉलेजेस में आता है एनआईटी राउरकेला। काफ़ी अच्छा कॉलेजेस है। इवन आप सुन के शॉक हो जाओगे, जनरली हम लोग जानते हैं कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यानी कि आईआईटी जो होता है वो एनआईटी से ऊपर होता है, एनआईटी नीचे होता है, उसके ऊपर आईआईटी होता है। बट उड़ीसा की बात करें तो उड़ीसा का जो आईआईटी है वो एनआईटी के नीचे है, काफ़ी नीचे आता है आईआईटी का ranking as compare to NIT Rourkela. All over India से इवन काफ़ी इंटरनेशनल स्टूडेंट्स भी आते हैं एनआईटी राउरकेला में पढ़ने के लिए। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊँ तो मैं भी विजिट कर चुका हूँ एनआईटी राउरकेला एक से दो बार, काफ़ी सारे प्रोग्राम्स और सेमिनार्स अटेंड करने के लिए। तो वो आप कर सकते हैं, चाहे किसी भी कॉलेज में आप पढ़ रहे हो वो आप जाके अटेंड कर सकते हो दूसरे कॉलेजेस में।
अभी अगर बात करें आ, ये गवर्नमेंट है या प्राइवेट है, तो डेफिनेटली ये गवर्नमेंट कॉलेज है, आपको यहाँ पे दिख रहा है। और फैसिलिटीज़ की बात करें तो इंडिविजुअल कॉलेज स्पेसिफिक मैं रिव्यू वीडियोस बहुत जल्दी बनाने वाला हूँ ये सारे कॉलेजेस के। नेक्स्ट जो आपका कॉलेज आता है यह है शिक्षा और अनुसंधान भुवनेश्वर। शिक्षा और अनुसंधान को हम बोलते हैं सोआ यूनिवर्सिटी और इसको ITER के नाम से भी जाना जाता है। तो अगर आप ITER सुनते हो तो कंफ्यूज मत होना, ये सेम ही है शिक्षा और अनुसंधान। उसके अंडर काफ़ी सारे कॉलेजेस आते हैं। तो ITER एक प्राइवेट कॉलेज है जिसका NIRF Ranking की बात करें वो है 27। ऑल ओवर इंडिया में 27 रैंक में आता है। अब की बार काफ़ी अच्छा किया है, इसका जो पोजीशन है, रैंकिंग है, तो NIRF Ranking इसका काफ़ी अच्छा आ चुका है भुवनेश्वर की बात करें तो इंजीनियरिंग सेक्टर में। उसके अलावा नेक्स्ट कॉलेज की बात करें वो है IIT Bhubaneswar. सो IIT Bhubaneswar को IIT full form आपको पता है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। जी हाँ, गवर्नमेंट कॉलेज है। गवर्नमेंट कॉलेज का फैसिलिटीज़ और बेनिफिट ये होता है कि आपका फीस स्ट्रक्चर कम होता है और रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट काफ़ी ज़्यादा होता है। जितना पैसा आप इन्वेस्ट करेंगे, मुझे पता है यहाँ पे स्टूडेंट्स के साथ साथ काफ़ी सारे पेरेंट्स भी ये वीडियो को देख रहे हैं जो कि उड़ीसा स्टूडेंट्स के पेरेंट्स हैं या फिर बाहर से भी हैं, आप आसपास के स्टेट्स जैसे कि वेस्ट बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश और बिहार, उत्तर प्रदेश, महा मध्य प्रदेश, तो ऐसे स्टेट से भी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स आते हैं उड़ीसा में पढ़ने के लिए। तो उन लोगों के लिए मैं बताना चाहूँगा, पेरेंट्स को भी आ, सबसे पहले सत सत नमन। उसके बाद मैं बोलना चाहूँगा कि जी हाँ, गवर्नमेंट कॉलेजेस में आपका फ़ीस काफ़ी कम रहता है और आप आउटसाइड स्टेट से आएंगे तो थोड़ा सा आपको कट ऑफ ज़्यादा लगेगा, बट अगर इनसाइड स्टेट है, उड़ीसा से ही है, तो आपको स्टेट कैटेगरी वाइज एक होता है स्टेट कोटा, उसके बेसिस में आपको कम मार्क्स कम रैंक में भी आपको मिल जाएगा एडमिशन, वो होता है स्टेट रिजर्व। उसके अलावा ये गवर्नमेंट जो गवर्नमेंट कॉलेजेस है इसके फीस स्ट्रक्चर कम होते हैं, जो Placement मिलेगा आपको गवर्नमेंट कॉलेजेस में जनरली ज़्यादा पैकेज का Placement मिलता है after your four years, after your three years में मतलब इंटर्नशिप फिर शुरू हो जाता है फाइनल ईयर में, तो आपको अच्छा इंटर्नशिप एंड अच्छा Placement, कैंपस Placement अपॉर्चुनिटीज़ मिल रहा होगा गवर्नमेंट कॉलेजेस से। It doesn't mean कि प्राइवेट कॉलेज से नहीं मिलता, बट प्राइवेट कॉलेज में आपको पैसा भी ज़्यादा देना पड़ता है एंड इन रिटर्न भी आपको थोड़ा सा कंपेरेटिवली कम मिलता है। ठीक है, अगर मैं इन जनरल बात करूं उड़ीसा में अगर इंजीनियरिंग करते हैं कितना एवरेज खर्चा हो जाता है, दो और ढाई लाख आप एक साल का मान सकते हो, चार से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आठ से दस लाख रुपए मिनिमम टू मिनिमम खर्चा हो जाएगा, tuition fees and hostel included. आज के डेट में कोविड के बाद थोड़ा सा रेट बढ़ चुका है, उसके हिसाब से अगर कंसिडर और कैलकुलेशन करें तो आप तीन लाख, ढाई से तीन लाख आप मान सकते हो एक साल का, including your tuition fees, college का जो फीस होता है, और उसके अलावा आपका हॉस्टल फैसिलिटीज़, खाना मंथली वगैरह सब मिला के, तो तीन लाख अगर मानते हो तो three into four is twelve lakhs, बारह लाख रुपए आपके खर्चा हो जाएगा चार साल के इंजीनियरिंग एक्सपीरियंस में। तो स्टूडेंट्स लोन भी काफ़ी लोग करते हैं और काफ़ी लोग डायरेक्टली पेमेंट भी करते हैं हर साल बेसिस में। इसका NIRF Ranking की बात करें थर्टी सिक्स है ऑल ओवर इंडिया। नेक्स्ट बात करते हैं किट यूनिवर्सिटी। जी हाँ, किट यूनिवर्सिटी काफ़ी फेमस है ऑल ओवर इंडिया की बात करूँ तो।
तो जी हाँ, किट में आप एडमिशन ले सकते हैं, बट किस किट का एक जो चीज़ है आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, that is fees structure. Engineering की बात करें, पाँच लाख रुपए आ जाता है सालाना फीस। वहाँ पे एक लाख का Laptop भी दिया जाता है फर्स्ट ईयर में, बट इन रिटर्न जब आप बात करें दूसरे कॉलेजेस होते हैं जो कम फीस स्ट्रक्चर में भी सिमिलर एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं। बट किट का कैंपस काफ़ी बड़ा है और मैं भी किट जा चुका हूँ। मैं पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊँ तो आईआईटी भुवनेश्वर भी गया हूँ, किट कैंपस भी गया हूँ, जहाँ पे डिफरेंट सेमिनार्स में अटेंड किया हूँ। तो किट का फुल फॉर्म है Kalinga institute of industrial technology और ये डेफिनेटली प्राइवेट कॉलेजेस है। फीस स्ट्रक्चर सुन के आप पता कर सकते हैं कि फाइव लाख फीस जिसका सालाना हो सकता है, डेफिनेटली वो प्राइवेट कॉलेज है। NIRF Ranking की बात करें, ranking is forty two all over India में। Next, CV Raman global university Bhubaneswar. तो सीवी रमन कॉलेज एक अच्छा कॉलेज है। जनरली सीवी रमन का और सिलिकॉन का कंपैरिजन करते हैं काफ़ी स्टूडेंट्स, क्योंकि सिलिकॉन मेरा कॉलेज है। एक कैंपस टूर वीडियो मैंने बनाया था क्योंकि मैं सिलिकॉन का स्टूडेंट रह चुका हूँ, I am the alumni of Silicon. और आने वाले कॉलेजेस में आपको आठवें नंबर पर मिल जाएगा सिलिकॉन। सीवी रमन की बात करते हैं, फैसिलिटीज़ काफ़ी अच्छा है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट भी अच्छा है। रैंकिंग की बात करें 98, तो ऊपर के जितने भी पांच कॉलेजेस हैं ना, जो मैंने आपको बता दिया, एनआईटी, आईआईटी, फिर सोआ, किट एंड सीवी रमन, ये पांच कॉलेजेस आते हैं जो कि ऑल ओवर इंडिया में टॉप हंड्रेड कॉलेजेस में आ जाते हैं। जी हाँ, टॉप हंड्रेड कॉलेजेस में ये पांच इंजीनियरिंग कॉलेजेस आ जाते हैं। NIRF Ranking की बात करें 98, और ये जो कॉलेज है प्राइवेट कॉलेज है। इसका फीस स्ट्रक्चर बात करें तो बराबर आ जाता है काफ़ी एवरेज प्राइवेट कॉलेजेस के साथ। फीस स्ट्रक्चर और ब्रोशर वगैरह आप उनके वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं और उनके कॉलेज में आप डायरेक्टली कॉल भी कर सकते हैं, उनका जो डायरेक्टली ऑफिशियल वेबसाइट्स होता है, और ज़्यादा डिटेल में इन्फॉर्मेशन लेने के लिए। सीवी रमन में भी मेरे काफ़ी सारे दोस्त भी पढ़ के पास आउट हो चुके हैं। नेक्स्ट बात करते हैं गीतम भुवनेश्वर। रैंकिंग के वाइज ये अच्छा है, बट इन जनरल देखा जाए तो स्टूडेंट्स प्रेफर नहीं करते हैं, कुछ कम ब्रैकेट ऑफ स्टूडेंट्स प्रेफर करते हैं। नो डाउट काफ़ी सारे स्टूडेंट्स पढ़ते हैं, बट जब कंपैरिजन की बात आती है fees structure and facilities and return on investment, सभी का मेन फोकस होता है, चाहे आप स्टूडेंट हो या पेरेंट हो। मैं भी अपने तरफ से रिकमेंड करूंगा कि आप फोकस कीजिएगा कहाँ पे आपको decent minimum amount of fees pay करना पड़ रहा है एंड साथ में जो Placement हो रहा है उनका एवरेज Placement जो पैकेज हो वो थोड़ा सा अच्छा हो, ताकि आप कॉलेज फीस जितना भी पे किए हो दो से ढाई साल में रिकवर कर पाएँ। जो भी कंपनी में Placement हो रहा है वहाँ पे इंक्रीमेंट अच्छा होता हो, और Placement के लिए तो खुद को मेहनत करना पड़ेगा, on campus off campus opportunities मिलता है। काफ़ी सारे मिस्टेक्स को भी अवॉइड करना पड़ेगा कॉलेज लाइफ में, क्योंकि मैं बताता हूँ, मैंने इंजीनियरिंग करा हुआ है चार साल, यहाँ पे काफ़ी सारी गलतियाँ मैंने भी किया है, मैंने अपने सीनियर से सीख के गलतियों को अवॉइड किया है, और आप सभी के लिए सीनियर मैं हूँ। आप चाहे किसी भी कॉलेज में एडमिशन लो, इतने कॉलेजेस में जो बता रहा हूँ यहाँ पे एडमिशन लो या फिर उड़ीसा के बाहर भी आप एडमिशन लो, मुझे आप सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि कॉलेज लाइफ रिलेटेड जो भी चीज़ें होगा ना आप मेरे चैनल से सीख पाओगे। एक वीडियो मेरे चैनल पे है mistakes to avoid in engineering, और वो वीडियो में मैंने पूरा खुल के बताया है क्या क्या मिस्टेक्स को अवॉइड करना है।
आगे बात करते हैं गीतम की। गीतम का फुल फॉर्म होता है Gandhi Institute of Technology and Management. तो गांधी रिलेटेड काफ़ी सारे कॉलेजेस हैं, जी I E T है, जी ई सी है, गीतम है, ये सारे गांधी यूनिवर्सिटी के अंदर आते हैं। सारे कॉलेजेस जनरली बी पी यू टी के अंदर ही आते हैं ना, सारे जितने भी आप कॉलेजेस देखोगे Engineering Colleges B P U T के अंडर आपका कॉपी चेकिंग होता है। अगर ऑटोनोमस है तो उसी कॉलेज में होगा। ऑटोनोमस और प्राइवेट और गवर्नमेंट बी पी यू टी के अंदर आते नहीं आते हैं वो आपको पहले देखना पड़ेगा, क्योंकि ऑटोनोमस कॉलेज जनरली उनका करिकुलम जो होता है वो खुद डिसाइड करते हैं, पेपर चेकिंग एंड ऑल अपने कॉलेज में होता है। बट अगर ऑटोनोमस नहीं है तो फिर उनका जो एग्जामिनेशन होगा बी पी यू टी कंडक्ट करवाएगा और बी पी यू टी करा, कराएगा तो फिर राउरकेला जो है ना, राउरकेला में बी पी यू टी का हेड क्वार्टर है, हेड ऑफिस। तो प्राइवेट कॉलेज है, जी हाँ, गीतम कॉलेज प्राइवेट है। रैंक की बात करें 102 इसका रैंक मिल जाता है। और ये जो NIRF Ranking में भी काफ़ी बड़ा स्कैम चलता है काफ़ी बार, मैं आपको रियलिटी किसी अलग वीडियो में बता दूंगा। तो बस NIRF Ranking में आप भरोसा मत करना कि कॉलेज आप चूज़ कर लोगे NIRF Ranking के ज़रिए से। काफ़ी सारे दूसरे फैक्टर्स भी हैं जिसका आपको ध्यान रखना पड़ेगा। I hope this point is clear. इसके अलावा अगले पॉइंट की बात करता हूँ, स्टूडेंट्स का फीडबैक भी आप ज़रूर से लीजिएगा, जो स्टूडेंट्स वहाँ पे पढ़ के पास हो चुके हैं, क्योंकि फैकल्टी लोग जनरली उस कॉलेज में काम करते हैं तो वो पॉजिटिव चीज़ें बताएंगे। बट एक जो स्टूडेंट्स वहाँ पे पढ़ के पास आउट हुआ है वो आपको रियलिटी बता पाएगा, ट्रू फैक्ट्स बता पाएगा कि वहाँ पे चीज़ें ऐसे काम करती हैं, ये चीज़ अच्छा है, ये चीज़ बुरा है। तो आप कॉलेज भी कैंपस विजिट कर लीजिए, रैंडमली किसी स्टूडेंट से बात कीजिए, आप कम्युनिकेशन अच्छा मेंटेन करके पूछिए, दोस्तों सच में बताना कि ये कॉलेज तेरे को कैसा लगता है, और सारे डायमेंशंस को फोकस करना। और एक स्टूडेंट के बेसिस पे आप डिसीजन मत लेना, 2 से 3 स्टूडेंट को पूछिए, उनका रिजल्ट भी देखिए। क्या काफ़ी बार जो स्टैट्स होता है वो भी आपको काफ़ी अच्छा चीज़ बता देता है, जो स्टैटिस्टिक्स होता है जिससे आपको पता चलेगा Placement रिकॉर्ड कैसा है और डिफरेंट को करिकुलर एक्टिविटीज़ कैसे होते हैं, क्या होता है, वो सभी चीज़ आपको वहाँ से पता चल जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं वीसूट संबलपुर। वीसूट का फुल फॉर्म होता है V S S U T, Veer Surendra Sai University of Technology. This is the full form of VSUT. VSUT बोलते हैं, V S S U T भी बोलते हैं। संबलपुर में यह है, गवर्नमेंट कॉलेज है। जी हाँ, फीस स्ट्रक्चर आपको काफ़ी कम देखने को मिलेगा as compare to private colleges. NIRF Ranking is triple one. ये सब 2022 के बेसिस में मैं बता रहा हूँ। रैंक ऊपर नीचे होते रहते हैं, कॉलेज प्रेफरेंस भी ऊपर नीचे होते रहते हैं। तो मैं फिर से बता रहा हूँ, ये रैंक के बेसिस पे आप डिसीजन अपना बिल्कुल मत लेना, दूसरे जो फैक्टर्स हैं उसको भी कंसिडर करना। जैसे जस्ट इसका अगला जो कॉलेज है सिलिकॉन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, इसका कैंपस टूर देखना है। काफ़ी अच्छे तरीके से मैंने सारे फैक्टर्स को कवर किया है, आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं। मैं ऑनेस्ट रिव्यू देता हूँ, जो चीज़ अच्छा है अच्छा है, उसको आप मतलब पैसा दे के भी चेंज नहीं कर सकते, और जो चीज़ बुरा है बुरा है, एज इट इज़. तो एज इट इज़ मैंने अपना एक्सपीरियंस वहाँ पे दिखाया है। पेरेंट्स लोग भी काफ़ी खुश होते हैं। और अब दूसरे कॉलेजेस का चाहिए, कोई कॉलेज के अगर देख रहे हैं एम्प्लॉय एंड ऑल, तो आप अगर अप्रोच करना चाहते हैं, आपके कॉलेज का टूर वीडियो करना चाहते हैं, तो आपको मेरा मेल आईडी मिल जाएगा contact dot akash dot dash at gmail dot com. वहाँ पे आप मुझे बिजनेस मेल भेज दीजिए, I will get back to you अगर आप कोई डेडिकेटेड वीडियो बनाना चाहते हैं। सिलिकॉन की बात करें, 161 NIRF Ranking है, प्राइवेट कॉलेज है, fees as similar to CV Raman भी आपको देखने को मिल जाएगा। और माहौल के एनवायरनमेंट के हिसाब से बोला जाए तो काफ़ी अच्छा माहौल है, बट आपको एक फील होगा जो स्कूल स्टूडेंट्स होते हैं कि रेस्ट्रिक्शन एंड ऑल है, हाँ रेस्ट्रिक्शंस आपको रहेंगे, एकेडमिकली बहुत स्ट्रॉन्ग है। मैं अपना अगर डिसीजन मेकिंग बताऊं, मैं अपने पापा के साथ बैठ के कॉलेज डिसाइड करता था जब मैं immediately class twelfth pass out हुआ था। आप लोग जिस स्टेज में हो, मैं भी चार साल पहले उसी स्टेज में था। कॉलेज चूज़ करने के लिए मैंने दिमाग में एक चीज़ रखा था कि मुझे कंप्यूटर साइंस में करना है, भले मैं कहीं से भी करूँ। मैंने चॉइस फिलअप जो हुआ था ओजेई काउंसलिंग, ओजेई का मैंने एग्जाम नहीं दिया, बट चॉइस फिलअप होता है, काउंसलिंग होता है। तो काउंसलिंग में मैंने जितने भी कॉलेज चॉइस फिलअप किए थे, सबसे टॉप में सिलिकॉन था, मेरे रैंक के हिसाब से सिलिकॉन सुटेबल था। उसके बाद मैंने शायद सी वी रमन दिया था, सी ई टी में कोई दूसरा ब्रांच दिया था शायद, मतलब सी एस से रिलेटेड I T वगैरह दिया था। बट मेरे माइंड में इतना था कि जिस भी कॉलेज में पढ़ूंगा I will study computer science only और इट्स रिलेटेड सब्जेक्ट्स, मतलब जो ब्रांच होता है। मैंने आपको डिफरेंस भी बता रखा है मेरे चैनल के वीडियो में, computer science, software engineering, information technology, these are all similar branches. थोड़ा बहुत सब्जेक्ट में इधर उधर हो सकते हैं, बट 80% सिलेबस मैच हो जाता है। ओके, सो आपको अगर चूज़ करना है कंप्यूटर साइंस तो पहले आप कॉलेज स्पेसिफिक चूज़ करो कि कौन से कॉलेज का बेस्ट है। तो मेरे रिसर्च के हिसाब से मेरे स्कूल के जो प्रिंसिपल थे उन्होंने रेकमेंड किया था कि सिविल सिलिकॉन जो कॉलेज है वो काफ़ी अच्छा कॉलेज है। एंड uh, हाँ, नॉट ओनली सिलिकॉन, जितने भी कॉलेजेस होते हैं ना, आप सबसे पहले डिसाइड करो कि अगर आपको कंप्यूटर साइंस पढ़ना है वो पर्टिकुलर कॉलेज का कंप्यूटर साइंस सब्जेक्ट कैसा है। नेक्स्ट बात करते हैं C U T M Parlakhemundi. Parlakhemundi में जो सी यू टी एम का फुल फॉर्म होता है Centurion University of Technology and Management. जी हाँ, प्राइवेट कॉलेजेस है। अभी से मैं NIRF Ranking नहीं बताऊंगा, ये आप डायरेक्टली गूगल जाके सर्च कर सकते हो, उनके ऑफिशियल मीडिया पे चेक कर सकते हो। तो सी यू टी एम इसको बोलते हैं Centurion University of Technology and Management. I hope ये आपको समझ आ गया। प्राइवेट कॉलेज है, जी हाँ प्राइवेट कॉलेज। नाइन्थ नंबर। तो अभी से ना आप कंसिडर मत करो कि मैं जो रैंकिंग बता रहा हूँ बस उसी रैंकिंग के जरिए से आप चूज करोगे कॉलेज। जैसे सी ई टी था, ओ यू टी आर अभी हो चुका है। सी ई टी काफ़ी अच्छा कॉलेज है, Placement भी वहाँ पे अच्छा मिलता है। एक मैंने इंटरव्यू लिया था आ, मुस्कान खेडिया जी का, जो कि माइक्रोसॉफ्ट में अभी फ़िलहाल जॉब कर रहे हैं, सी ई टी से स्टूडेंट है। थर्ड ईयर में उन्होंने कैसे इंटर्नशिप लिया, फोर्थ ईयर में जाके Placement हो गया और बहुत अच्छे से अभी वो माइक्रोसॉफ्ट में काम कर रहे हैं। तो जर्नी आपको इंस्पायरिंग हर कॉलेज से मिलेगा। स्टूडेंट्स का मेहनत रहता है, खुद का मेहनत, पेरेंट्स का सपोर्ट, फैकल्टी का इनपुट्स, एनवायरनमेंट, माहौल, काफ़ी सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है कि आपको रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कैसे मिल रहा होगा। नेक्स्ट बात करते हैं ट्रिपल I T Bhubaneswar. अच्छा कॉलेज, कंसिडर किया जाता है क्योंकि इसमें भी टेक्नोलॉजी और कंप्यूटर साइंस रिलेटेड सब्जेक्ट ज़्यादा होते हैं। मेरा भी प्रेफरेंस था, बट बाद में कुछ लूप होल्स, कुछ रियलिटीज़ पता चला जिस वजह से मैं थोड़ा सा डेविएट हुआ कि नहीं इसमें तो नहीं जाना है, उससे काफ़ी बेटर है मैं जिस कॉलेज को चूज़ कर रहा हूँ, International Institute of Information Technology. No doubt her college से आपको अच्छा चीज़ मिलेगा, बट काफ़ी बार जो बुरा चीज़ है ना वो दिमाग में लग जाता है कि यार ये चीज़ तो बुरा है, मेरे लिए सुटेबल नहीं हो सकता, मैं नहीं जाऊँगा, है ना। तो उस बेसिस में आप डिसाइड करना। गवर्नमेंट कॉलेज है, फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो ये थोड़ा बहुत सिमिलर हो जाता है नॉर्मल प्राइवेट कॉलेजेस के साथ। फीस स्ट्रक्चर इसका मैंने जितना देखा था कि थोड़ा ज़्यादा फीस स्ट्रक्चर था, आई होप अभी चेंज हो चुका हो या फिर कुछ भी। G I T university, Gandhi Institute of Engineering and Technology, Gunupur में जो है, ये कॉलेज को काफ़ी बच्चे प्रेफर करते हैं। अपना रियलिटी मैं थोड़ा सा बताता हूँ, मेरे फैमिली में भी काफ़ी कज़न्स जो सीनियर कज़न्स रह चुके हैं वो इस कॉलेज से इंजीनियरिंग किए हुए हैं। तो मेरा भी मोटिव था कि चलो ये कॉलेज अच्छा है, इसको प्रेफर कर सकते हैं। बट उस टाइम पे Placement अच्छा हुआ करता था, अब के टाइम पे थोड़ा सा इनका Placement का जो स्टैटिस्टिक्स है वो ऊपर नीचे हो चुका है। So that is the one point that I would like to mention. आप अपना खुद बैकग्राउंड रिसर्च कर लीजिएगा, जो एलमनी है उनसे आप पता कर लीजिएगा, और करंट जो स्टेटस चल रहा है आप रिसेंट ईयर के जितना पूछेंगे उतना आपको अच्छा स्टैटिस्टिक्स मिलेगा। जैसे कोई कॉलेज यूनिवर्सिटी बनता है, पहले तो वो बीपीयूटी के अंडर होता है, फिर उसके बाद वो ऑटोनोमस होता है, उसके बाद यूनिवर्सिटी बनता है। तो हर साल कुछ ना कुछ चेंजेस होते हैं, अपने स्टैटिस्टिक्स में भी बदलाव आता है। तो वेबसाइट में काफ़ी बार पुराना डेटा गिवन होता है। ये मैं आपको रियलिटी बता रहा हूँ एक स्टूडेंट पर्सपेक्टिव से, क्योंकि मैं नहीं चाहता आपका अगला चार साल जो है ना वो वेस्ट हो जाए। तो अगर आपको डिसीजन अच्छा लेना है ये चार साल अच्छे से काटने के लिए, आप बस वेबसाइट में भरोसा मत करो, ये रैंकिंग पे भरोसा मत करो। This are the list I am giving you. आपको वहाँ के स्टूडेंट से पता करना जो रिसेंटली पास आउट हुए हैं। क्वेश्चन आता है कि सर हम लोग कैसे पता करेंगे कि वहाँ पे कौन पढ़ा है? आपके रिलेटिव में जान पहचान पता करोगे कोई ना कोई तो मिल जाएगा, नहीं मिलता है मैं स्टूडेंट्स को रिक्वेस्ट करता हूँ कि आपका एक प्रोफाइल बना लो LinkedIn पे। LinkedIn एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, जैसे आपका व्हाट्सएप, टेलीग्राम, Instagram और फेसबुक, ट्विटर वगैरह में अकाउंट होता है, उसी तरीके से LinkedIn एक प्रोफेशनल नेटवर्क्स का सोशल मीडिया है। तो वहाँ पे जितने भी प्रोफेशनल्स होते हैं, जो स्टूडेंट्स होते हैं, वो, वो लोग वहाँ पे अकाउंट क्रिएट करते हैं, जो कॉलेजेस होते हैं उनका भी अकाउंट होता है, और साथ में जो एलुमनी होते हैं वो पता चल जाता है क्योंकि वहाँ से वो पास आउट दिए होंगे, कौन से ईयर में पास आउट हुए उनको आप मैसेज करो कि हेलो सर, हेलो भैया, मैं इस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहता हूँ, I want to take admission in this particular college so and so, can you please guide me, I need your help. जो भी आप अच्छे से उनको बात करना चाहो उनसे बात कर सकते हो। सो जी I T university Gunupur के बारे में मैंने बता दिया।
ट्वेल्व नंबर पे है हमारा GEC Bhubaneswar, Gandhi engineering college. Again ये प्राइवेट कॉलेजेस है। अभी से मैं थोड़ा सा तेज़ चलूँगा, काफ़ी लंबा वीडियो हो चुका है, बट मैं लिस्ट आपको जल्दी से देना कोशिश करूँगा। जीआईटी खोरदा में एक है, Gandhi institute of education and technology, private colleges and GIT Khordha, ये खोरदा में मिल जाएगा, यानी कि भुवनेश्वर खोरदा आसपास में है तो आपको खोरदा में मिल जाएगा। Dhaneswar Rath institute of engineering and management studies है ना, ये जो कॉलेज है ना, मैं थोड़ा सा सुना नहीं था ये कॉलेज के बारे में, अभी रिसेंटली जब वीडियो बनाने के लिए रिसर्च किया तब जाके ये कॉलेज पता चला। कटक में ये कॉलेज है, प्राइवेट कॉलेज है। मेरे जान पहचान में इतने सालों में मैंने सुना नहीं है कोई इस कॉलेज में पढ़ता हो, बट रैंकिंग के हिसाब से और फीडबैक के हिसाब से आ चुका है, इसीलिए रैंक हो गया ये कॉलेज। सो मे बी अच्छा हो सकता है आपके लिए, आप पता करना, अपना रिसर्च करना। गवर्नमेंट कॉलेज की बात करते हैं, काफ़ी स्टूडेंट्स का ये मोटिव रहता है कि सर मैं एडमिशन ले लूँगा, वो गवर्नमेंट कॉलेज रहेगा, किसी भी ब्रांच में मैं एडमिशन ले लेता हूँ, गवर्नमेंट कॉलेज तो है, फीस अच्छा लगेगा, मतलब कम लगेगा, सो मैं सेकेंड ईयर में अपना ब्रांच चेंज कर सकता हूँ। तो एक फैसिलिटीज़ आप सभी को मिलेगा गाइस, चाहे आप अभी फर्स्ट ईयर में हो या फिर मतलब जो एडमिशन लेना चाहते हो, इलेवेंथ में हो या ट्वेल्थ में हो या पास आउट हो चुके हो, उनके पेरेंट्स को मैं बताना चाहूँगा, आप फर्स्ट ईयर के बाद ब्रांच चेंज के लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आपका फर्स्ट ईयर में अच्छा सीजीपीए आता है तो ब्रांच चेंज आप कर सकते हो। अगर टॉप कुछ परसेंटाइल में आते हो, हर ब्रांच से स्टूडेंट्स दूसरे ब्रांच में जा सकते हैं, बट वो कॉलेज का अपना अपना क्राइटेरिया रहता है। सपोज 180 सीट्स हैं तो कितने स्टूडेंट्स उस ब्रांच को छोड़ के दूसरे ब्रांच को जा सकते हैं, अराउंड 10% रेशियो रहता है, बट उतने ही स्टूडेंट वो ब्रांच को छोड़ना, छोड़ने के लिए रेडी होना चाहिए, तब जाके सीट क्रिएट होगा एंड आप लोग वहाँ पे पढ़ पाओगे। तो ये फैक्टर को थोड़ा सा आप ध्यान रखना। आई होप आपको समझ आ गया ब्रांच चेंज कैसे होता है। डेडिकेटेड वीडियो डेफिनेटली मेरे चैनल पे कमिंग सून, जब आपका एडमिशन एंड ऑल हो जाएगा। कलाहांडी, तो कलाहांडी में है ये government college, government college of engineering GEC। Next IGIT Sarang, IGIT मतलब Indira Gandhi institute of technology, government college है। ये कॉलेज सुन के मुझे थोड़ा सा एक वर्ड याद आता है, रैगिंग, बट आज के डेट में रैगिंग काफ़ी हद तक कम हो चुका है, नो डाउट। पूरा तो बोलेंगे नहीं कि एबोलिश हो चुका है, ख़त्म हो चुका है, बट मैंने कुछ सुना है, क्योंकि काफ़ी सारा चीज़ें जो है सोशल मीडिया से दब जाता है या फिर पीछे हट जाता है, बट मैंने सुना है कि कुछ इंसिडेंट यहाँ पे हुए थे। आ, मेरे सीनियर्स कुछ पढ़ रहे थे, मेरे बैचमेट्स कुछ उस कॉलेज में पढ़ रहे थे, बट गवर्नमेंट कॉलेज फैसिलिटीज़ आप मत भूलना, गवर्नमेंट कॉलेज में काफ़ी ज़्यादा होता है as compare to private colleges. Fees structure कम होता है, ये दो बेनिफिट्स होते हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो गवर्नमेंट फंड्स आते हैं तो इंफ्रास्ट्रक्चर भी काफ़ी बार आपको अच्छा देखने को मिलता है, बट प्राइवेट कॉलेज में ज़्यादा अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर होता है इन जनरल देखा जाए तो। गवर्नमेंट कॉलेज है, सारंग में है, प्लेस का नाम है सारंग, तो IGIT Sarang.
नेक्स्ट है निस्ट बरहमपुर। ये अच्छा कॉलेज था, हुआ करता था। अभी के टाइम पे यू कैन टेक रिव्यूज़। मैं जो भी बात कर रहा हूँ मैं रिव्यूज़ के बेसिस पे बात कर रहा हूँ, जो स्टूडेंट्स वहाँ से पढ़े हुए हैं, जो स्टूडेंट्स वहाँ से पढ़ के बीच में ड्रॉप आउट लेके, मतलब कॉलेज छोड़ के दूसरे कॉलेज गए हैं, ऐसा भी रीज़न देखने को मिला है, हर कॉलेज से ऐसा मिलता है, बट निस्ट में मैंने सुना है ऐसा हुआ है। सो प्राइवेट कॉलेजेस है बट फैसिलिटीज़ भी हाँ ठीक है, पहले और अच्छा हुआ करता था। National Institute of Science and Technology, मैं ये कॉलेज विजिट किया हूँ जब मैं स्कूल टाइम में था। वहाँ पे एक इंस्पायर अवार्ड का नाम फंक्शन हुआ करता था, एक सेमिनार सेशन के लिए पाँच दिन का कैंप के लिए बुलाया गया था। नेक्स्ट है सी ई टी भुवनेश्वर। जी हाँ, काफ़ी अच्छा कॉलेज है। रैगिंग तो यार आजकल बहुत कम हो चुका है, मैं रियलिटी बताऊँ तो बहुत कम हो चुका है। थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं हो जाता है, कुछ इंसिडेंट हो जाते हैं। पहले जिस तरीके के रैगिंग हुआ करते थे वो तो यार खतरनाक, बट आज के डेट में आप छोटे से छोटा चीज़ को नाम पूछना भी अगर रैगिंग बोलोगे तो फिर आप इंटरेक्ट कैसे करोगे, सीनियर से कैसे आप बात करोगे, उनसे इंटरेक्ट नहीं करोगे तो आप चीज़ें सीख नहीं पाओगे। मैं इतना चीज़ सीख पाया हूँ just because of my seniors, my batchmates, my teachers, my college, my environment, everything, not only from my college but from other colleges also. तो कैसे ये सीखना है वो हम लोग जर्नी में बात करेंगे गाइस, बट अभी मैं बता दूं कि हाँ आपको बात करना है, सीनियर से बात करना है, रेस्पेक्ट के साथ रहना है, तब आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। सीईटी भुवनेश्वर, सीईटी जो था वो अभी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी था, चेंज हो होके OUTR हो चुका है, Odisha University of Technology and Research. ये फ्रेश अपडेट है, रिसेंटली हुआ है, तो OUTR हो चुका है। तो OUTR कोई बोले तो आप कंफ्यूज मत होना कि ये CET नहीं है, this is CET only, but formerly known as CET, but nowadays it is known as Odisha University of Technology and Research. Government college है, कहाँ पे? भुवनेश्वर में। भुवनेश्वर लोकेशन पता चल गया, हॉस्टल भी है, आप बाहर में भी रह सकते हो। 19 नंबर में है PMEC Berhampur, Parla Maharaj engineering college. इसका कॉलेज रिव्यू वीडियो में आपको बता दूंगा डिटेल में, अगर जानना चाहो, ज़्यादा स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड रहेंगे तो। गवर्नमेंट कॉलेज है, बरहमपुर में यह सिचुएटेड है। आ, मैंने नाम सुना है, काफ़ी नाम सुना है और काफ़ी अच्छे अच्छे एलुमनी भी यहाँ से निकले हुए हैं। Synergy Institute of Engineering and Technology Dhenkanal, तो ये सेम कॉलेज भुवनेश्वर भी एक है। भुवनेश्वर में आप जैसे गीता कॉलेज से आप जाओगे ना, Gandhi Institute of Technology and कुछ है ना, गीता कॉलेज हम लोग यहाँ पे कंसिडर किए थे I guess, G I T G E C, okay Geeta college हमारा गीतम आया है बट गीता कॉलेज हमारा नहीं आया है। तो गीता भी एक कॉलेजेस है बट शायद ये टॉप वाले लिस्ट में नहीं आता है, बट इट्स ओके, वो कॉलेज को भी आप कंसिडर कर सकते हो। uh, कुछ कॉलेजेस में आपको एक और रियलिटी बताता हूँ, कॉलेजेस पीछे हट जाते हैं Placement देने से, बोलते हैं हमने डिग्री के लिए पढ़ाना था, हमने पढ़ा लिया, Placement का आप खुद देख लो, कॉलेज प्रोवाइड नहीं करेगा, आपको ऑफ कैंपस अपॉर्चुनिटीज़ खुद सर्च करना पड़ेगा, रेफरल दूसरों से लेना पड़ेगा, तब जाके आप दूसरे कॉलेजेस में मतलब आप Placement ले सकते हो। बट काफ़ी सारे कॉलेजेस में ऑन कैंपस Placement अपॉर्चुनिटीज़ भी आते हैं। So Synergy Institute of Engineering Technology Dhenkanal में है, again private colleges. Last college की बात करते हैं, Trident Academy of Technology TAT Bhubaneswar private college है। जो भुवनेश्वर है वो वहाँ पे जो पटिया रीजन है, काफ़ी सारे कॉलेजेस उसी एरिया में देखने को मिल जाएगा। जैसे ट्राइडेंट कॉलेज पटिया में है, पटिया स्क्वायर से आप अगर लेफ्ट साइड टर्न लोगे तो आप पहुँच जाओगे Trident Academy of Technology. And just उसके आगे बढ़ोगे तो आपको सिलिकॉन कॉलेज, जो मैं कॉलेज पढ़ता था, वो कॉलेज मिल जाएगा। थोड़ा और आगे जाओगे तो किट यूनिवर्सिटी मिल जाएगा, कलिंगा वाला जो था, और ये तीनों प्राइवेट है। एंड uh, उसी के पास आपका इन्फोसिटी भी मिल जाएगा। इन्फोसिटी जो स्क्वायर है, इन्फोसिटी स्क्वायर में इन्फोसिस कंपनी है। उसके अलावा काफ़ी सारे और कंपनीज हैं। डीएलएफ आपको बिल्डिंग मिल जाएगा। डीएलएफ बिल्डिंग में काफ़ी सारे कंपनीज हैं, छोटे छोटे स्टार्टअप से लेकर कुछ एस्टेब्लिश कंपनीज तक। माइंड ट्री उसके पीछे रहेगा, जो आपका टीसीएस है, टीसीएस ऑफिस के पीछे आपको मिल जाएगा माइंड ट्री। एंड माइंड फायर एक स्टार्टअप है, वो डीएलएफ में मिल जाएगा। ये सारे प्लेसमेंट्स देने वाले कंपनी होता है। इन्फोसिटी हो गया, टीसीएस हो गया। टीसीएस का बाउंड्री शेयर होता है मेरे कॉलेज के साथ, TCS Tata Consultancy Services. So ये जो पटिया का एरिया है ना, this is completely educational, developed and modern area बोल सकते हो। बाकी शहर से ये शहर में माहौल ही अलग है, थोड़ा सा एजुकेशनल माहौल है, थोड़ा सा कॉर्पोरेट माहौल आपको देखने को मिल जाएगा। So that's all for this video guys, I hope आपको पसंद आया होगा। पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कर दो जो कॉलेज एडमिशन के लिए थोड़ा सा कंफ्यूज्ड है। एंड आपका क्या फीडबैक है, आप किस कॉलेज में एडमिशन ले रहे हो, कमेंट सेक्शन में बताना, ताकि जो दूसरे स्टूडेंट्स भी उस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं वो एक दूसरे से कनेक्ट कर पाएँ। एक व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भी मैं दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, जो आप सभी आपस में अगर डिस्कस करना चाहते हो, कनेक्शन बनाना चाहते हो, तो वो ग्रुप में आप ज्वाइन कर सकते हो, ताकि मैं कॉलेज रिलेटेड कुछ वीडियोस आप सभी के साथ वहाँ पे शेयर कर सकूँ। ओके, सो आई होप आपको ये वीडियो इतना पसंद आया। मिलेंगे अगले किसी वीडियो में जहाँ पे आप सभी का कुछ कंफ्यूजन डाउट में कमेंट से लेके आपको समझा रहा हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक all the very best and जय हिंद।